नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बात करने वाले हैं टैली के अंदर आप किसी भी होटल, रेस्टोरेंट या कैसे भी इनवॉइस बनाते हैं, यदि जीएसटी को आप नहीं लगाते हैं, अगर आप जीएसटी का बिल जनरेट करना चाहते हैं तो आपको क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी से रिलेटेड बात करेंगे, आपको समझ में आ जाएगा कि जीएसटी लगाना कितना इम्पोर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने टैली को ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे एक कंपनी की आवश्यकता हमें पड़ेगी, क्रिएट कंपनी पे जाते हैं एंड दोस्तों उसके बाद क्रिएट कंपनी पे जाने के बाद एक कंपनी बनाते हैं जीएसटी ऑन, इस नाम से हम कंपनी बनाते हैं। एंड इसके बाद यहाँ पे इंटर करते हुए आते हैं, सारा डिटेल्स फिल करते हैं एंड अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ए कर लेते हैं यानी एक्सेप्ट। अब दोस्तों कंपनी बनने के बाद हमें आवश्यकता पड़ती है लेजर्स की, तो चलिए दोस्तों हम लेजर्स की भी बना लेते हैं। तो स्किप से आपको आ जाना है गेटवे ऑफ टैली में एंड उसके बाद आपको आ जाना है अकाउंटिंग वाउचर में। अब यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले एंट्री करने के लिए आपको आ, सेल या परचेस करना चाहते हैं तो उसके लिए आप एफ एट यदि सेल, यदि परचेस करना चाहते हैं तो एफ नाइन। तो हम यहाँ पे सेल की बिल करने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे कि अपने कीबोर्ड से एफ एट बटन प्रेस करेंगे। उसके बाद आपको रेफरेंस नंबर में एक नंबर रखना है, जैसा कि जीरो टू रखते हैं। एंड उसके बाद दोस्तों इंटर करते हैं। पार्टी नेम दोस्तों पूछता है, तो पार्टी नेम में दो टाइप के आते हैं, एक होता है कैश, एक होता है एक तरीके से उधार। अब दोस्तों यदि आप कैश लेकर ले रहे हैं यानी नगद, तो आप कैश ले सकते हैं। तो हम यहाँ पे कैश लेते हैं एंड उसके बाद इंटर करते हुए दोस्तों आते हैं और आपको एक्सेप्ट कर लेना है। यहाँ पे पूछ रहा है सेल का एक आपको लेजर बनाना होगा। लेजर बनाने के लिए alt plus C button press करेंगे। यहाँ पे एक सेल का लेजर बनाएंगे जिसके लिए लिखेंगे सेल्स एंड इसके बाद दोस्तों इसका जो अंडर रहेगा ये रहेगा सेल्स अकाउंट। उसके बाद दोस्तों इतना करने के बाद अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ए कर देना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको पूछा जा रहा है नेम ऑफ आइटम्स, तो यहाँ पे हम नेम ऑफ आइटम्स ले लेते हैं। उसके लिए आपको alt plus C button press करना है। अब यहाँ पे एक आइटम्स लेते हैं, जैसा कि देख सकते हैं मॉनिटर हो गया। अब यहाँ पे मॉनिटर लेने के बाद हम यहाँ पे अंडर में पूछ रहा है तो प्राइमरी आएगा। यूनिट्स दोस्तों नहीं बना है तो इसका दोस्तों यूनिट्स बनाने के लिए अपने कीबोर्ड से alt plus C button press करिए। सिंबल में आप लिख सकते हैं एन ओ एस या आप लिख सकते हैं पीस, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इतना करने के बाद आपको कंट्रोल प्लस ए कर देना है। अब यहाँ पे पूछ रहा है रेट ड्यूटी, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। बस दोस्तों आपको सीधे क्या करना है कि यहाँ पे अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ए कर देना है। अब यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पूछेगा तो हम एक डिस्क्रिप्शन में और डाल सकते हैं, जैसे आपका जो मॉनिटर है ब्रांडेड जो भी है आप डाल सकते हैं, जैसे एच पी का ब्रांड है तो एच पी डाल सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों आपको इंटर करना है, क्वांटिटी पूछ रहा है तो हम यहाँ पे लेते हैं टेन पीस एंड इंटर करेंगे तो ऐसे एरर देगा निगेटिव स्टॉक, क्योंकि हमने परचेस नहीं किया था इसलिए निगेटिव दे रहा था। आपको कुछ नहीं करना, इंटर करते हुए इग्नोर कर देना है। रेट दे रहा है तो रेट हम दोस्तों यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये रखते हैं, यानी five thousand rupees and enter करते हैं एंड यहाँ पे आपका पचास हज़ार रुपये आ जाएगा। अब दोस्तों हम इंटर करते हुए आते हैं और अमाउंट को करते हैं ऊपर। अब यहाँ पे सेशन में आते हैं और लगाते हैं जीएसटी। उसके लिए अल्ट प्लस सी दबाएंगे। सबसे पहले बनाते हैं cgst यानी सेंट्रल जीएसटी, इंटर करते हैं और यहाँ पे ड्यूटीज एंड टैक्सेस इसका दोस्तों अंडर आता है जीएसटी का। और लेकिन दोस्तों यहाँ पे हमारा तो बन गया, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जीएसटी का ऑप्शन नहीं हो रहा है। तो इस सिचुएशन में क्या करेंगे, सबसे पहला एरर तो यहीं आ गया, इसको सबसे पहले कंट्रोल ए कर देते हैं और देख सकते हैं दोस्तों लेजर भी बन गया cgst का, लेकिन हमें मैनुअली डालना पड़ेगा जो कि बहुत लेंदी काम हो जाता है। इंटर करते हैं, एक और बनाते हैं, हो सकता है कि इस वाले में आपका जीएसटी दिखाए जो कि होगा S G S T, alt plus C S G S T and enter. उसके बाद ड्यूटीज एंड टैक्सेस दोस्तों इसमें भी नहीं आ रहा है, तब तो ये दोस्तों बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है। चलिए उसके बाद आगे देखते हैं कंट्रोल ए से। अब यहाँ पे भी दोस्तों सेम वही प्रोसेस है, कोई मतलब नहीं है हमारे बिल का जो जीएसटी है। तो ऐसे सिचुएशन में कि इतना इंपॉर्टेंट होता है जीएसटी ऑन करना। तो दोस्तों जीएसटी ऑन करने के लिए सबसे पहले आपको करना होगा क्या, बहुत ईजी स्टेप है। सबसे पहले इसको आपको क्या करना है, कंट्रोल ए से एक्सेप्ट कर लेना है। क्लियर है दोस्तों। अब यहाँ पे आपको स्किप से सीधे आ जाना है पीछे गेटवे आप टैली में, अपने कीबोर्ड से एफ अलेवन यानी फीचर्स पे क्लिक करना है एंड आपको नीचे आ जाना है सैनिटरी एंड टैक्सेशन, इस पे इंटर करना है। उसके बाद आपको जीएसटी ऑन वाले कंपनी को सिलेक्ट कर लेना है और दोस्तों यहाँ पे देखिए हमारी जीएसटी यहाँ पे है बंद, तो यहाँ पे हम वाई बटन प्रेस कर कर इंटर करते हैं and second Y button press कर कर जो लिखा है सेट अल्टर जीएसटी, इसको भी वाई बटन प्रेस करते हैं। स्टेट जो है आपका स्टेट रखना है रेगुलर एंड इंटर करते हुए आना, इसमें जीएसटी नंबर फिल कर लेना है। तो हम इंटर करते हुए इस तरीके से जीएसटी नंबर फिल कर लेते हैं एंड इंटर करते हुए आते हैं दोस्तों और यहाँ पे ई वे बिल को यहाँ पे नो कर कर इंटर करते हैं। बस इतना करने के बाद control plus A and again control plus A and इसके बाद दोस्तों सीधे स्केप से आ जाना है पीछे गेटवे आप टैली में और उसकी एंट्री को देखने के लिए आ जाना है डिस्प्ले में। उसके बाद इंटर करना है दोस्तों और आ जाना है डे बुक में एंड इंटर जैसे करेंगे दोस्तों तो आपकी सेम वही कंपनी ओपन हो जाएगी। बस इंटर करते हुए दोस्तों आना है, जैसा है सब आपको इस तरीके से सेलेक्ट करते हुए आना है और यहाँ पे दोस्तों आपका आ जाएगा कंज्यूमर ले लेना है, इंटर करना है, सेल लेजर ले लेना है जो आपका मॉनिटर इसका रेट वगैरह सब लेकर। और देखिए जैसे दोस्तों हम यहाँ पे जीएसटी को लेंगे तो आपको इसमें एक चेंजेस करना होगा, थोड़ा सा बैक आना होगा और यहाँ पे सी जी एस टी पे आने के बाद अपने कीबोर्ड से कंट्रोल और इंटर बटन दबाएंगे तो इसका ऑप्शन आ जाएगा। एंड इंटर करते हुए आना ड्यूटीज के जगह, अब देखिए यहाँ पे आ रहा है अदर की जगह जी एस टी, क्लिक करना है, सेंट्रल जी एस टी ले लेना है, बस इंटर करके not applicable करके जैसे कंट्रोल ए करेंगे तो पहला यहाँ पे सोल्यूशन दोस्तों मिल जाएगा। अगर इस तरीके से भी नहीं आ रहा है तो इसका एक और सोल्यूशन है दोस्तों, वो कौन सा सोल्यूशन है चलिए इसको भी दिखाते हैं। सबसे पहले और एक बार बैक करते हैं एंड यहाँ पे control plus enter and enter करते हुए आते हैं और यहाँ पे सबसे पहले जो यहाँ पे नॉर्मल राउंडिंग रखते हैं, जो यहाँ पे राउंडिंग मेथड है। अब यहाँ पे एक बार कंट्रोल ए करते हैं और दोस्तों अभी भी नहीं आ रहा है तो इसमें ये लास्ट ऑप्शन होता है कि आप थोड़ा सा बैक आ जाइए, ये जो आपका मॉनिटर का लिखा हुआ है इसमें दोस्तों आना है और ये जो आपका पार्टी है इसमें आपको कंट्रोल इंटर दबाना है। और यहाँ पे दोस्तों आपका जो आ, पार्टी है, जैसे पार्टी जब आप ले रहे हैं पार्टी से किसी चीज़ को, तो यहाँ पे दोस्तों आपको उस पार्टी का नाम लगा लेना है, जैसे अल्ट प्लस सी एंड यहाँ पे अमित नाम से एक पार्टी लेते हैं, ये सेल का है तो यहाँ पे हम कर करते हैं सेंड्री डेबिटर्स रखते हैं। उसके बाद दोस्तों इतना करने के बाद इंटर करना है। अब यहाँ पे दोस्तों इतना करने के बाद आपको कंट्रोल प्लस सी कर देना है और जैसे यहाँ पे कंट्रोल ए प्लस करेंगे इंटर करते हुए नीचे आते हैं और यहाँ पे जी एस टी नंबर इनका फिल कर देते हैं। अब देखिए जैसे इंटर करेंगे तो अब देखिए जो हमारे पास सोल्यूशन था शायद ये सोल्यूशन हमें प्रॉपर तरीके से मिल जाएगा। अगर नहीं भी मिलेगा तो इसका भी एक प्रॉब्लम है, ये जो आप आइटम्स बनाए हैं दोस्तों यहाँ पे भी कभी कभी दिक्कत होता है। तो चलिए इसका जो आइटम्स है इसको भी हम सही कर लेते हैं कंट्रोल इंटर दबाकर। अब देखिए यहाँ पे मेन आता है दोस्तों, इंटर करते हुए आते हैं सीधे जी एस टी अप्लीकेबल में और यहाँ से आपको वाई प्रेस करना है एंड आपका जो जी एस टी का सेशन है यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे हल्का सा भी दिखेगा दोस्तों। तो यहाँ पे हम इंटर बटन प्रेस करते हैं, यहाँ पे जी एस टी नंबर दे रहा है ऑन वैल्यू, यहाँ पे टैक्सेबल लेते हैं एंड यहाँ पे जो भी आपकी जी एस टी है तो यहाँ पे हम बारह परसेंट रखते हैं एंड इंटर। दोस्तों अब यहाँ पे आपका गुड्स लेकर एंड कंट्रोल प्लस ए आपकी दोस्तों देख सकते हैं जी एस टी आपका जो है दोस्तों ऑन हो गया है सी जी एस टी एंड यहाँ पे आपका जो एस जी एस टी है वही सेम आपको प्रोसेस करना है दोस्तों जो हमने यहाँ पे एस जी एस टी में किया था, सॉरी सी जी एस टी में, and duties and taxes G S T and यहाँ पे स्टेट एंड यहाँ पे normal rounding and control plus A. दोस्तों देख सकते हैं कितना इजी स्टेप है, हमारी जो जी एस टी का प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो गया और यही रीजन होता है जब जी एस टी आप नहीं लगाते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों अल्ट पी बटन दबा के आप इसका प्रीव्यू भी देख सकते हैं और अल्ट जेड बटन दबा के इसका जूम भी कर सकते हैं। आपकी बिल हो गई रेडी एंड जी एस टी भी देख सकते हैं दोस्तों आपका लग गया। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम जी एस टी को सही कर सकते हैं, कैसे लगा सकते हैं, क्या फ़ायदा होता है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.